जय हिंद अबरिवान आप सब का आपके उडूब चैनल राष्टि सीवा पे स्वागत है आज हम अपने 18 नूवंबर 2024 के इंपोर्टन्ट करन्ट अफेस को डिसकस करेंगे अगर हम इसे पहले बात करें तो अब आपस 16-17 के करन्ट अफेस अभी हमने चैनल के प्लोड नहीं किये थे दूटू सम अमर्जेंसी तो आज हम 16 और 17 के भी जो इंपोर्टन्ट करन्ट अफेस है उन सब को 18 के अंदर ही अभी वो तीन कंट्रीज की विजिट में गए हैं नाइजीरिया गोयना और आज ब्राजील जहां पर आज 19th G20 की समिट स्टार्ट हो गई है जो कि लास्ट टाइंडिया में हुई थी इस बार ब्राजील में हो रही है लास्ट और नेक्स टाइम यहां पर बात करें तो साफ फ्रीका में होगी इसको डिसकास करेंगे भी हम तो अभी Grand Commander of the Order of Niger Niger नाइजीरिया नहीं यहां पर पदहां मंतर जी को GCON Grand Commander of the Order of Niger के साथ कॉन फर्किया है और वो सेकिंड फॉरें डिगनेटरी बन गए है यहां पर इस ओनर को रिशीब करने वाले के लिए लेने के लिए तो अपने आप पे ही विजट बहुत इंपॉर्टन भी हो जाती है एने के मेजर ओयल प्रेडूसिंग कंट्री है नाइजीरिया जिसकी अगर क्यापिटल की बात कर लें तो अभूजा जहांकी नाइजीरिया की क्यापिटल है तो सबसे पहली नियूज इस तरह के हमने एक पुरा शौट भी बिनाया है जिसमें पूर साल में कौन-कौन से अवार्ड मिले है उन्ने डिसकेर्स किये थे अगें हम जब साल का सुर्या को ठीक है शिलंकन प्रेजिदेंट अनुरा कुमार दिस रंके रीपोइंटेड हरेनी अमार सुर्या एद प्राइम मिनिस्टर आफ इंडिया नोशन आइलेंड on Monday ठीक है शिलंका यहां पे आप देख रहे हैं ठीक है और यहीं पर आप एक स्ट्रीट भी देखते हैं स्ट्रीट क्या होती है एक नेरो वाटर बॉड़ी जो दो लार्ज वाटर बॉड़ी को कनेक्ट करती है उसको बोलते हैं स्ट्रीट तो यहां पर हमें पाक स्ट्रीट देखने को मिलती है ठीक है डिसाइन के उस लफ्टिस कोईलिशन बॉन 159 सीट इन 225 मेंबर पालिमेंट और स्काली आपको यह पता हूं कि यहां पर प्राइम मिनिस्टर कर दिये गए है अमर सुरे ठीक है तो यहां पर देन्मार्क ही यहां पर 21 यह ओल्ड ने हिस्ट्री बना दी है तो सीधा आपसे विक्टोरिया के डेन्मार्क की डिरेक्ली कोशिल पूछा जा सकता है कि किसने इस बार का मिस्ट्री यहां पर पेजिंट जीता है मेक्सिको मेर्या फिर्नेंडा फिनिश्ट एज रुनर अरप वाल दे नाइजीडियास एडिशीन तुक दस सेकिंड रुनर अरप पोजिशन ठीक है मेक्सिको नेजीडिया यह आपसे विश्ब कोई एक्जाम में ना ही पूछे बट यह कौन जीता है आपसे पूछा जा सकत है अपने आप में अचीमेंट है एक और पहली बार कोई भी नहीं आया है इस कंट्री से नौ नेक्स्ट नीजिस जीट्वन्टी जीट्वन्टी टू बिगें इन ब्राजील टुडेग जीट्वन्टी से लिटीन हमने 15th of almost 14 जा 15 निवंबर के जो करेंटेफेस डिसकर्श कर लेए थी कि जीट्वन्टी कब स्टार्ट हुई है क्या-क्या इसके समिट यहां पे एजन्डाज रहते हैं ठीक है और कि इसकी हिस्ट्री रही है कि तरीके से जुच्ट आया लास्ट टाइम हम देखते हैं कि इसमें एफरीकन यूनियन को एड किया गया तो जी 19 है प्लस ए पूछी जा सकती है ठीक है लास्ट टाइम यहां पर कौन था इंडिया इस टाइम कौन है ब्राजील नेक्स टाइम कौन आएगा साउट अफरीका यह तीन चीजें आपको पता हो ठीक है इस तरीके से इसको कहते हैं जी 20 ट्रॉयका ट्रॉयका मतलब तीन कंट्री पिछली कं चीजें हैं आप अगर अगर अगरे देखेंगे तो चार-पार दिन पहले के इक एक चीज़ डिसकर्स कर चुके हैं अब आज का दिन पहला है तो आज क्या डिसकेशन होगी ग्लोबल एलाइंट ऑन हंगर एंड पॉवर्टी दे इनिशेटिव टेकन अंडर ब्राजीलियन पहले दिन आज ग्लोबल एलाइंट जो बनेगा हंगर पावर्टी इसके उपर डिसकर्शन होगी उसके बाद सेकेंड यहां पर क्रिटिकल इशूस रिफॉर्म ऑफ ग्लोबल गवर्नेंस इंसिटूशन इसके उपर डिसकर्शन होगी तो दोनों दिन यहां पर अलग-लग को रखा गया है ठीक है ब्राजील में हो रही है नेक्स्ट साउथ अफ्रीका में यहां पर कड़क करवाई जाएगी ब्रेंडिंग अजर्श वर्ड एन सस्टेनेबल प्लानेट ठीक है ब्राजील 2024 G20 ना नेक्स्ट निउस हमार पास गवर्मेंट्स पियर प्रोग्राम तो ठीक है ऒालेट्स इस रिसेंट्स हाइर एजूकेशन में रिसेर्च इनेफ़ेशं को बूस्ट को लिए प्रोग्राम और पियर पीर क्या है पार्टनर्शिप पॉर एक्सिलेरेटेड इनोवेशन एंड रिसर्च पेर बिसिकली यह रिसर्च ओरेंटेड हाइर एजुकीशन की जो क्वालेटी है उसको यहां पर इन्हांस करने जा रहा है तो आप से डिरेक्टली भी पूछा जा सकता है कि दा पेर प्रोग्राम इस दी एजुकीशन पॉलिस है 2020 का यह रिसर्च एक्सिलेंस को क्वाइट ओब्यस है कल्टीवेट करेगी इन्हांस करेगी सेंट्रल और स्टेट पॉब्लिक इनिवर्सिटीज में बाई कोलेबरेशन विट टॉप टायर इंसिटूशन वायर मेंटोर्शिप ड्रिवन हब और स्प पास जैपैन इन जीडीपी रैंकिंग बाई 2025 पॉच शांदार नियूज यहां पर हमारे है कि इंडिया की जो जीडीपी है यहां पर इंडिया जीडीपी ग्रॉस्यमेस्टिक परड़क्ट कुट सून बिकम लार्जर दिन जैपैंस जैपैंस को ओवर्टीक कर सकते हैं में इसलिडीपी जैपैंस में अर्टिकल था बेज आद डिसकेशन विट सम एकोनोमिस्ट फ्रम जैपैन फेट अफ एश्या पसिफिक पर अपर अप्र नॉमिक्स याद रहे कि उपेपर के हिसाब से इंडिया जैपैंस को सर्पास कर सकती है 2025 में इन्डिया का इंफ्लेंस है वह कहीं ना कहीं दिखा रहा है कि जो एकनॉमिक फोर्स में इंडिया की ट्रेजेक्ट्री है वह कहीं ना कहीं बढ़ रही है इंडिया जैपैंस कर चुकी है इंदा एशिया पावर इंडिक्स तो यह नियूज आपनल इंपोर्टेंट है इंडिया की नियूज हो गई अगर इंडिया की हम बात कर लें इंडिया किस-किस यहां पे टर्म्स में शाइन कर रहा है अगर हम एकनॉमिक कैपलिटीज की बात कर लें इंडिया की मिलिटरी कैपलिटीज की बात कर लें अभी आपने देखा भी कि डिफेंस मिनिस्टे जी ने का कि ग्लोबल हब बने वाले हम ड्राउन इंडस्ट्री में जल्दी ही डिप्लोमाटिक इंफ्लिउंस लेजे हर चीज में इंडिया का स्ट्रेचर लगातार बढ़ता जा रहा है तो कहीं न कहीं यहां पर देख रहे हैं आपकी जल्दी ही दो हजार पक्षिस में इंडिया जैपैन को सर्पैस कर जाएगा पर वह कहना है कि यहां का सेक्लुरिजम वर्ड को हटा दिया जाए जो अटॉनी जर्नल थे बांग्लादेश के महम्मद असादू जमान उन्हें यहां पर हेरिंग में कहां सावाल उठाया और फिफ्टींथ कॉंस्टिटूशनल एमेंडमेंडमेंड अभी इनको काय की इसको हटाय जाए बेंगाली नाशनलिजम थर्ड वर्ड और डेजिगनिशन ऑफ बंगबंगा बंदू शेक मुझीब रह्मान अजा फादर आफ नेशन यहां पर शेक मुझीब रह्मान को दिया गया है डेजिगनिशन यहां पर फोर्थ चीज यह है जिसको र इंश्यों एक्वालिट इकर राइट्स को इंगॉली ने अलने का ही कही ना कही boy हो रहा है उट्वीरेस से जो कि subvert करेगा democracy को कोई भी change जो subvert करेगा democracy को that means कही ना कहीं यह undermine कर रहे हैं democracy को by restricting reforms and the political power भई आप reforms नहीं ला सकते political power को consolidate नहीं कर सकते तो कहीं ना कहीं यह जो है article 7 capital यह भी undermine कर रहे हैं democracy को तो यहां पर उन्हें ने कहा कि जो constitutional reforms हैं यहां पर वह align होने चाहिए विदा वेल्यूज ऑफ democracy, liberation, war and national unity इस तो उन्हें ने कहा कि 15th constitutional amendment कहीं ना कहीं unconstitutional है और उसको यहां पर उन्हें challenge कर रहा है और इसलिए वह कह रहे हैं कि secularism word हटा देना चाहिए 90% Muslim से हैं 17th of December को यहां पर nation ने लाला लाज पत्राय जो की मोगा डिस्टिक्स से हैं उनकी 96th death anniversary को यहां पर celebrate किया ठीक है यहां पर पंजाब केशरी के नाम से वह जाना जाते थी 96th उनकी anniversary थी 17th of November को ठीक है head injuries उनको आई थी आप सब को पता ही है जब वह peaceful project यहां पर protest कर रहे थे साइमन गो बैक 1927 आप सब को पता है Simon Commission की रिपोर्ट आती है ठीक है इस लीडर्स अगर हम बात कर लें तो यह आपको पता है पाल ट्रायो ट्रायो था एक लारा लाज पत्र राय ठीक है बाल गंगर धर्दिलग विपिन चंद्रबाल तो यहां पर लाल ट्रायो लाल ट्रायो अमरे करता है यह तीन आप मॉटर्ण हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं अलों नेक्स न्यूज बहुत इंपर्टन थी सीडियस इस पेसली बार भी कोशन पूछ चुका है से कि जो इंडिया की लीथियम आइन बैटरी है उसका जो इंपोर्ट है वो कहीं न कहीं सबसे पहली इस न्यूज को क्याज करने में आपको पता हो अबाउट लीथियम यह आपके साइन्स वाले परस्पेक्टिव से इंपॉर्टन है इसके बाद कि कौन-कौन से देश यहां पर लीथियम आइन बैटरी प्रड़क्शन में सबसे पहले चल रहा है तो नंबर बान कंट्री में आल्मोस 93 परसंट जो टोटल है वह यहां पर प्रड़क्शन हो जाती है कि पांच की पांच कंट्री आपके एक्जाम के लिए बहुत हैं इसके बाद यह तीनों फेक्ट्स आपके लिए अल्डरा इंपॉर्टन है चाइना लाजस इंपॉर्टर है रॉ लिथिय दीं प्रडिश्म ओफ लिए उसके लिए आपको इत्रेंगल याद रखने है यह से मैंने आपको ओपी अ इसी तरीके से यहां पर आपको तीन जाद रखनी है एबी सी ए स्टैंट फटर्ट पर अर्गंटीन इसकी कैपितल है लपास हाइस कैपितल है वर्ड की तो चिले पहले नमबर बन पर चल रहा था बट एट प्रेजट अगर हम बात कर ले एस पर देटा ऑफ दे निउस्पेपर और स्टेलिया लीडिंग प्रडूसर बन गया है लीथियम का एंड नमबर टू भी हमारे पास आ गया है चिले इंडिया में कहां तहां पर होता है आजकल जारकंड खूब निउस में है जापकर लीथियम रिजर्फ भी देखने को मिलते हैं तो आपको याद रहे कि ऑस्टेलिया अभी लीडिंग प्रेडूसर पर है नमबर बन पे और नमबर टू पर चिले आ गया गया पहले चिले नमबर बन पर था एंड जो चाइना है वो लाज़ इंप्रेंटर है राओ लिथियम का और लिथियम वाइन बेटरीज का मैं इस चिले को याद रखना है यहाँपि छिछ त्रेंगल में भी को कहा जाता है कि इसकी शेफ दीरे-दीरे क्रिसेंट की शेफ में हो रहा हुत इसका नाम जदी ही चेंज होने जा रहा है लिदिय्टि एक अब बजाशव लूत डीन चेफ पे बड़कुछ छेफ पनी कुछ रहा है वह रीम कांशव पर है अटकमा डेजट और उसके अराउंड जितने भी एरड यह जाज है इस एंडिस के यह पर हमें अटकमा डेजट देखने को मिलता है जो कि ड्राइस्ट डेजट है ठीक है अब यह जो तीनों कंट्री हैं A B C अगर मैं बात करूं तो इसमें अगर हमें अर्जेंटीना की बात करें तो शलार देल, होंब्रे, मॉयट्रो नमबर वान उसके बाद भी बोलीवे की बात करें तो शलार दे उयानी नमबर टू एंड चिली के बात करें तो सिलार दे एटकमा चिली तो यह तीन हमारे पास अलग लग सॉलिड पैंट से जो की फेमस है फोर्द लिटिया ठीक है तो यह चीज़ पता हो आपको यहां पर कि ऑस्टेलिया अब नमबर वन पर है इंडिया में कहां काम पर है राजस्थान जारखंड ठीक है जी एन के यह एरिया आपको पता हो एंड यह तीनों कौन-कौन से पर्टिकल सॉल पैंट्स हैं ठीक है तो यह कुछ न्यूस थ तो अभी चार बज़े के बाग जो भी न्यूस अगर अभी आएगी तो मैं कल वाले जुकर अंटरफेस हमा रहे होंगे 19th of November उसके अंतरगत इंटेग्रेट कर दूंबा तो विद इस वर्ड्स आई कंडूर मैं टुडे शेशन जैएंटू आल ठेक क्या